hello hello bachcho kya haal chal? Ek dum mast। सो आज हम डिस्कस करेंगे फिजिक्स का सिलेबस, यानी क्या क्या आपको पढ़ना है पूरा एक साल के अंदर, और 2024 में जो आप बोर्ड का पेपर दोगे, ठीक है, उस बोर्ड की तैयारी आप कैसे करोगे, क्या प्लानिंग होनी चाहिए। भाई सिलेबस बहुत जरूरी होती है। अगर आपको जन्म कुंडली नहीं पता है, ठीक है, तो आप उसके बारे में क्या पता कर पाओगे, क्या बता पाओगे, कुछ नहीं बता पाओगे। तो जन, यही जन्म कुंडली जो है आपको सक्सेस दिलाएगी और आपको पूरे मार्क्स दिलाएगी। तो भाई देखते हैं इसमें क्या क्या जुड़ा है, क्या क्या कटा है, ठीक है, और क्या सेम रहने वाला है, और क्या क्या पढ़ना है पूरे साल के अंदर, कैसी आपकी प्लानिंग होनी चाहिए, कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का हो सकता है, क्या एक्सपेक्टेशन है, ठीक है, it's a very big deal. So चलो देखते हैं जरा इसमें what is going new in the CBSE syllabus 2023 and 24। वैसे इस साल बड़ा मजेदार, जबरदस्त और झकास रहने वाला है। तो चलिए देखो भाई, पेपर तो होता है तीन घंटे का, ये आप सभी को पता है, तीन घंटे का पेपर होगा। सत्तर मार्क्स की थ्योरी है भाई, मैक्सिमम मार्क्स मतलब मैक्सिमम सत्तर मार्क्स तक आता है, सत्तर मार्क्स की थ्योरी होती है भाई, ठीक है। अब देखो चैप्टर का डिवीजन क्या क्या है। आपके पास दो बुक होंगी, है ना, दो किताबें हैं, एक बुक वन और एक बुक टू है। यहाँ पे फिजिक्स की दो किताबें हैं, केमिस्ट्री की भी दो किताबें हैं, बायोलॉजी की एक है और मैथ्स की भी दो किताबें होंगी। यस, अब इस बार आप अगर मैथ्स जिस बच्चों के पास है उनकी हो जाएंगी दो बुक्स इस बार मैथ्स की, ठीक है। तो भाई फिजिक्स की पहली किताब में कितने चैप्टर है? फर्स्ट बुक में टोटल आप पढ़ोगे सात चैप्टर, कितने? सेवन, नहीं नहीं आठ चैप्टर, सॉरी। फर्स्ट बुक में आप पूरे एट चैप्टर पढ़ोगे और सेकंड बुक में आप पढ़ोगे नौ से लेके, यानी टोटल पंद्रह चैप्टर है, लेकिन आपको पंद्रह तक नहीं जाना है, आपको केवल फोर्टीन चैप्टर तक ही पढ़ना है। Fifteen chapter I think delete होगा इस बार भी, जैसे ऑल हमेशा ही रहता है, ठीक है। तो इस बार भी इन्होंने शायद फिफ्टीन चैप्टर को नहीं रखा है, ठीक है। कम्युनिकेशन एंड डिवाइसेस होता है, सेमी कंडक्टर, सेमी कंडक्टर तक ही आपका सिलेबस में है, सेमी कंडक्टर से आगे नहीं दे रखा है आपका सिलेबस में, तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखना। चलिए अब देखिए पहला चैप्टर जो है बच्चों, फर्स्ट बुक से शुरुआत करते हैं कि पहली बुक में आपको क्या क्या पढ़ना है और क्या कैसे क्या पढ़ना है, क्या डिलीट है क्या नहीं, ये देखते हैं। देखो जो पहला चैप्टर और सेकंड चैप्टर है, इसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैट, या फर्स्ट सेकंड चैप्टर को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैट बोलते हैं। इसमें आपका पहला चैप्टर आता है electric charge and electric field. Video मैंने इसकी दो अपलोड कर रखी है जिसमें मैंने कुलॉम्स लॉ तक बता रखा है। तीसरी वीडियो भी जल्द आने वाली है जिसमें मैं इलेक्ट्रिक फील्ड भी समझाऊंगा पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समेत विद ऑल न्यूमेरिकल्स। इसमें मैंने बहुत अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल उठाए हैं बच्चों। कुलॉम्स लॉ तक मैंने करीब अभी तक बीस से पच्चीस न्यूमेरिकल्स करा दिए होंगे, ठीक है? तो जाइए उस वीडियो को भी देखिए और अपनी फिजिक्स को स्ट्रॉन्ग कीजिए। बच्चों, जो second chapter electrostatic potential and capacitance है, ठीक है, ये भी पूरा इलेक्ट्रोस्टैट का ही पार्ट है। तो फर्स्ट और सेकंड चैप्टर तो इलेक्ट्रोस्टैट है। तो देखो अब इसी में एक चैप्टर और एडेड है बच्चों, ये है करंट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, ये करंट इलेक्ट्रिसिटी है, ये इलेक्ट्रोस्टैट से इसका कोई लेना देना नहीं है, ये ध्यान रखना। हाँ, लिंक तो भाई हर चीज से होता है, ऐसी बात नहीं, फिजिक्स से कॉन्सेप्ट है। आप पूरा यहाँ पे माइक्रो माइक्रो ऑब्जेक्ट से डील करने जा रहे हो। माइक्रो ऑब्जेक्ट का मतलब आप इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, ठीक है, इन्हीं सबसे डील करोगे। तो मतलब ये ऐसी फिजिक्स है जिसे आप बस महसूस करोगे, ओनली देख नहीं सकते। लेकिन जो मैकेनिक्स था, ठीक है, मैक्रोस्कोपिक लेवल पे जो आप फिजिक्स पढ़ रहे थे उसमें तो आप सब कुछ ऑब्जर्व कर सकते थे। तो बच्चों ये चैप्टर है कितने मार्क्स का? जो फर्स्ट थ्री चैप्टर है, तीन चैप्टर सोलह नंबर का है। कितने नंबर का? सोलह नंबर का। टोटल पीरियड इसके लगा लो पचास पीरियड, पचास सत्तर, सिक्सटी नाइन पीरियड्स के आसपास का पूरा चैप्टर है ये, आप ये कह सकते हो। Sixty nine sorry forty four, forty four periods का ये चैप्टर है भाई टोटल, ठीक है। तीन चैप्टर सोलह मार्क्स का है। अब आप सोचो कि भाई सोलह मार्क्स में क्या क्या आएगा, तो एक बार बता दूं कि आप सपोज कर लो कि तीनों चैप्टर का जो वेटेज है वो पांच पांच नंबर का रहेगा। कितने मार्क्स का? पांच पांच मार्क्स का तीनों चैप्टर का रहेगा। आप ये कह सकते हो हर एक चैप्टर जो पहला, दूसरा, तीसरा है, फाइव फाइव मार्क्स तक ही रहेगा, ठीक है। इसका वन थर्टी कर दिया करो, इक्वल मार्क्स होता है, लेकिन हाँ ये ऊपर नीचे हो सकता है। ये बस एक एवरेज एस्टिमेटेड जस्ट ये प्रिडिक्शन है और कुछ नहीं है बच्चों, ठीक है। ये ऊपर नीचे हो सकता है, किसी को नहीं पता कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का, इन्होंने ग्रुपिंग कर रखी है और ग्रुप में ही चैप्टर्स को डिवाइड कर रखा है। बच्चों पहली बुक के अंदर आप एक चैप्टर जो नेक्स्ट पढ़ोगे आप वो है magnetic effect of electric current and magnetism. इसमें आपके दो चैप्टर आ जाते हैं भाई, ठीक है। और 25 पीरियड में एक चैप्टर खत्म करना है, मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, ठीक है, और मैग्नेटिज्म एंड मैटर है, ठीक है। अब ये 17 मार्क्स का चैप्टर है भाई, ये बड़ा बहुत बड़ी बात है, ठीक है। 17 मार्क्स का चैप्टर है और क्योंकि इसमें टोटल चार चैप्टर आ रहे हैं तो आप लेट करके चलो कि भाई जो मूविंग चार्ज और मैग्नेटिज्म है छह मार्क्स का ये अकेला चैप्टर होगा, सिक्स मार्क्स का ये रहने वाला है, ठीक है। ये तीन नंबर तक का आ जाता है मैक्सिमम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है भाई, नौ तो ये हो गए, आठ चैप्टर बचे, आठ नंबर का बचा। अब जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है इसमें ही बच्चों तीन नंबर तक का ही आएगा और ये आपका पांच नंबर तक का चैप्टर बन जाता है, ठीक है ना, एसी अल्टरनेट करंट। चलो फर्स्ट बुक में सात चैप्टर तो ये हो गया। अब जो फिफ्थ यूनिट है बच्चों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है, ईएम वेव इसको आप बोल सकते हो। इसके बारे में आपने लगभग 80 से 90 परसेंट आप पढ़ चुके हो, ठीक है, 80 90 परसेंट आप पढ़ चुके हो। जो बचे जो 10 से 20 परसेंट है, ठीक है, जैसे डिस्प्लेसमेंट करंट हो गया और क्या कहते हैं म्यू नॉट और म्यू नॉट और एप्सिलॉन नॉट के बीच में रिलेशन हो गया। तो एक दो चीज आप यहाँ पे पढ़ोगे, ठीक है। और थोड़ी एप्लीकेशन है ईएम वेव की, ईएम वेव की जो एप्लीकेशंस हैं, इनका यूजेस कहाँ पर है और इनको कैसे प्रोड्यूस किया जाए, वो सब आप इसमें पढ़ोगे। तो 20 परसेंट आप लेट कर लो कि यहाँ पढ़ोगे। अच्छा ये नाइन एट्टी परसेंट आपने कहाँ पढ़ा था? एट्टी परसेंट आपने केमिस्ट्री के सेकंड चैप्टर में एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ा था इलेवेंथ क्लास में, ठीक है। चलिए इलेवेंथ क्लास अगर अच्छी है तो भाई ट्वेल्थ एकदम झकास होने वाली, और नहीं भी है तो मेहनत कर लेना और झकास हो जाएगी, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। तो नाउ नेक्स्ट जो है रे ऑप्टिक्स है, इसे हम ऑप्टिकल इसमें इंस्ट्रूमेंट भी पढ़ोगे आप, ठीक है, रे ऑप्टिक्स में। उसके बाद यहाँ पे टेंथ चैप्टर वेव ऑप्टिक्स है। अच्छा यहाँ से आपकी सेकंड बुक स्टार्ट हो जाती है। कौन सी सेकंड बुक आपकी यहाँ से शुरू हो जाती है बच्चों, सेकंड बुक है ये पूरा का पूरा, ठीक है। यहाँ पे आप ड्यूअल नेचर ऑफ रेडिएशन और मैटर पढ़ोगे। अच्छा dual nature of radiation and matter में भी आपने लगभग थोड़ा बहुत काफी हद तक आप पढ़ चुके हो। E equal to H nu आपने पढ़ा था, ठीक है, ऑलमोस्ट हर जगह इसमें यही फॉर्मूला यूज होने वाला है, ठीक है। प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी से आप बोलते थे, ठीक है। एटम्स है, फिर न्यूक्लियाई आ जाएगा बच्चों इसी चैप्टर के अंदर। तो देखिए बारह मार्क्स का है, तो आप लेट करके चलो। अच्छा ऑप्टिक्स में जो वेटेज है मार्क्स का वो एक बार बता देता हूं मैं, ठीक है। ऑप्टिक्स में जो वेटेज है मार्क्स का बच्चों वो कितना रहने वाला है। ऑप्टिक्स में मान के चलो कि भाई अट्ठारह, अट्ठारह मार्क्स का है, इसमें तीन चैप्टर आते हैं भाई। ईएम वेव से तीन नंबर तक का आएगा, बिल्कुल तीन नंबर तक का आता है ईएम वेव से, ठीक है। बच्चे कितने, फिफ्टीन मार्क्स, फिफ्टीन मार्क्स में भाई सात नंबर या आठ नंबर इसका लेट करके चल लो और सात नंबर इसका लेट करके चल लो, ठीक है। तो टोटल मिला के आप ये कह सकते हो कि रे ऑप्टिक्स सात नंबर का और वेव ऑप्टिक्स आठ नंबर का है। बच्चों कई बार ये वेव ऑप्टिक्स बहुत ज्यादा नंबर का आ जाता है, नौ नंबर तक कहीं पहुंच जाता है, लेकिन आप इक्विवेलेंट मान के चलो, ठीक है, बराबर बराबर डिवाइड कर दो तो उसी से आपको अंदाजा लग जाएगा। एटम्स एंड न्यूक्लियाई, अब इसमें जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पे कितने, तीन पार्ट हैं, बारह मार्क्स का भाई टोटल मिला के, तो बारह मार्क्स का ही पूरा चैप्टर है। तो बारह मार्क्स का मतलब भाई dual nature of radiation and matter करीब मान के चलो चार मार्क्स, सेम चार नंबर इसका मान के चलो भाई, चार नंबर इसका मान के चलो, तो मतलब तीन चार चार नंबर का हर एक चैप्टर हो गया यहाँ पे ड्यूअल नेचर, ठीक है, धनराम हो गया, एटम हो गया, न्यूक्लियर हो गया, चार चार मार्क्स का चैप्टर आएगा, ज्यादा मार्क्स का नहीं है। Semiconductor, electronic material devices and simple circuit, ये काफी वेटेज वाला चैप्टर है भाई, सात मार्क्स का अकेला चैप्टर है भाई, ये एक चैप्टर है, ज्यादा कुछ इसके अंदर पढ़ने लायक नहीं। तो टोटल यहाँ पे 160 पीरियड हो जाते हैं। 160 पीरियड्स का मतलब बच्चों अगर ए आपकी एक महीने में 12 क्लास होती है, ठीक है, एक महीने में 12 क्लास होती है, तो 10 महीने में कितनी हो गई, 120 क्लासेस, ठीक है, 10 महीने में 120 क्लासेस। लेकिन स्कूल के हिसाब से चलता है, स्कूल में एवरेजली आप लेट कर लो कि एक, एक दिन में चार क्लास होती है एवरेजली, तो एक महीने में 16 क्लास हो जाती है। तो भाई 10 महीने का सिलेबस है, 10 मंथ का सिलेबस है इसमें बच्चों, तो 160 पीरियड्स का हो गया अकॉर्डिंग टू स्कूल। और आप अगर वैसे पढ़ रहे हो खुद से या कोचिंग सेंटर वगैरह से पढ़ रहे हो तो लगभग 120 क्लासेस में इस चैप्टर को निपटाना ही पड़ेगा, इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। दिसंबर तक आपका सिलेबस फिनिश।
चलो अब इसके बाद यहाँ पे बच्चों क्या है कि भाई ये तो होगी कि भाई कितने मार्क्स का कौन सा चैप्टर आएगा। अब बात करते हैं डिटेल इस चैप्टर के अंदर घुस के कि कौन सा चैप्टर में क्या क्या पढ़ना है और क्या प्लानिंग रहने वाली है। तो देखो प्लानिंग तो बिल्कुल वैसी है, पहले थ्योरी करनी है, थ्योरी करने के बाद क्या करोगे आप, थ्योरी करने के बाद आप क्या करोगे बच्चों, न्यूमेरिकल्स बनाओगे, ठीक है। फिर एक बार जैसे आपके पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा उसके बाद क्या करना है, एक बार सारे चैप्टर के सारे फॉर्मूले लिखोगे, जो जो मेन मेन कॉन्सेप्ट है वो लिखोगे, उसके बाद आप थ्योरी स्टार्ट कर दोगे, न्यूमेरिकल स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। डेरिवेशन खुद से बनाना सीखो, आई मीन एक बार पढ़ने के बाद बार बार प्रैक्टिस करना सीखिए। चलिए अब यहाँ पे जो है नेक्स्ट टॉपिक बच्चों, इलेक्ट्रोस्टैट, पहले यूनिट की हम बात करते हैं। है क्या इसके अंदर भाई, ट्वेंटी सिक्स पीरियड्स का बताने चैप्टर है, बट इतने पीरियड्स का नहीं होना चाहिए, दे इससे कम पीरियड्स में आपके चैप्टर खत्म हो जाना चाहिए। अब पढ़ोगे क्या क्या इसके अंदर इलेक्ट्रोस्टैट में, इलेक्ट्रिक चार्ज पढ़ोगे, इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज पढ़ोगे, और उसके बाद कूलॉम्ब्स लॉ पढ़ोगे इसके अंदर टू पॉइंट के बीच में। कूलॉम्ब्स लॉ का फॉर्मूला होता है K Q one Q two by R square, ठीक है। ये इलेक्ट्रिक फोर्स है, दो चार्ज के बीच में जो फोर्स एक्सर्ट कर रहे हैं उसे हम कूलॉम्ब्स लॉ बोलते हैं। मल्टीपल चार्ज के बीच में फोर्सेस, यहीं पे आपका सुपर पोजिशन प्रिंसिपल आता है कि मतलब भाई एक चार्ज पे वेरियस चार्जेस फोर्स एक्सर्ट कर रहे हैं तो जो टोटल फोर्स होता है यहाँ पे वो सभी फोर्सेस का क्या होगा, वेक्टर सम होगा, ठीक है। वेक्टर, वेक्टर कह सकता है, वेक्टर सम होगा। वेक्टर को, वेक्टर को एनालिसिस आपने पढ़ा होगा, वेक्टर क्वांट, वेक्टर क्या होता है, आप पूरा वेक्टर एडिशन मल्टीप्लिकेशन सब पढ़ते आ रहे हो इलेवेंथ क्लास से। कॉन्टिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, इसका मतलब होता है भाई किसी भी अगर बॉडी पे चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है, चाहे वो एक स्फीयर पे हो, चाहे वो एक सर्कल पे हो, ठीक है, मतलब यूनिफॉर्मली कोई भी शेप हो, किसी भी तरीके से, तो यहाँ पे उसके लिए आपको अलग-अलग तरीके के कॉन्सेप्ट पढ़ने पड़ेंगे, जैसे linear charge density, linear charge density LCD पढ़ोगे आप, ठीक है, ऐसे यहाँ पे सरफेस चार्ज डेंसिटी एससीडी पढ़ोगे आप, उसके बाद ऐसे आप यहाँ पे पढ़ोगे वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी वीएसडी पढ़ोगे, ठीक है, सारे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर आ जाते हैं जो वेरियस सरफेस पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, चाहे वो एक लम, एक लेंथ पे यानी कंडक्टर पे हो जिसकी कोई तार है, तार पे, या कोई लॉन्ग वायर है उस पे चार्जेस अगर डिस्ट्रीब्यूटेड है, या कोई लेमिना है, शीट है उस पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, या किसी क्यूबॉइडल जो शेप है उसके अंदर अगर यूनिफॉर्मली चार्जेस डिस्ट्रीब्यूटेड है तो उस केस में, और कॉन्टिन्यूस है, तब उस केस में ये फॉर्मूले यानी ये वाला कॉन्सेप्ट यूज करोगे, linear charge density, surface charge density और वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी, तो वीसीडी है ना। तो भाई ये सब आप पढ़ने जाओगे, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं कुछ आ, नया तो सब कुछ है वैसे तो, ठीक है। तो जब आप डिटेल में पढ़ोगे तब ये बातें समझ में आ जाएगी। मैं तो बस आपको ऊपर ऊपर एक, आ, एक तरह से गाइड कर रहा हूँ कि भाई क्या क्या आप पढ़ोगे इस चैप्टर के अंदर और क्या छोड़ना है, क्या नहीं, क्या नहीं छोड़ना है। इसके बाद आप पढ़ोगे भाई इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, electric field due to, uh, electric charge, ठीक है, यानी के क्यू बाई आर स्क्वायर इसका फॉर्मूला है। Electric field due to point charge पढ़ोगे आप, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पढ़ोगे, इलेक्ट्रिक डाइपोल पढ़ोगे। अच्छा, ये जो है ना इलेक्ट्रिक डाइपोल, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों इस वाले चैप्टर के अंदर। एक तो इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है, ठीक है, आप ये कह सकते हो यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ये समझ लो कि एंजल टॉपिक आप बोल सकते हो इसको। क्या टॉपिक है? एंजल वाला टॉपिक है। Electric field due to dipole पढ़ोगे इसके बाद आप डाइपोल, इक्वेटोरियल, यहाँ पे दो तरह के हैं, एक इक्वेटोरियल है बच्चों, ठीक है, यानी कि एक डाइपोल है, डाइपोल के इक्वेटोरियल पे फील्ड निकालना है आपको, ठीक है, इक्वेटोरियल पे perpendicular to dipole from the mid point of the dipole, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक होता है एक्सियल पोजीशन बच्चों, एक्सियल पोजीशन पे आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकालोगे। फिर टॉर्क ऑन अ डाइपोल पढ़ोगे, यानी किसी डाइपोल को अगर यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया जाए तो उस पर क्या होता है, टॉर्क लगता है। टॉर्क की वजह से डाइपोल क्या करता है, घूमने लग जाता है, रोटेट करना शुरू कर देता है डाइपोल, ठीक है। टॉर्क का फॉर्मूला कुछ होता है पी ई साइन थीटा करके, ठीक है। अब यहाँ पे उसके बाद इलेक्ट्रिक फ्लक्स आ जाता है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स का मतलब क्या होता है? फ्लक्स का मतलब होता है कि भाई एक यूनिफॉर्म सरफेस से, मतलब को-, आ, मतलब कोई, कोई भी एक सरफेस है, उस सरफेस से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कितनी पास हो रही है, number of electric field lines passing through a unit surface. वैसे फ्लक्स होता है ई डॉट ए, यानी ई ए कॉस थीटा के बराबर होता है। उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों इसी चैप्टर के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक बताता हूं मैं अभी। इलेक्ट्रिक डाइपोल तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। उसके बाद यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है गॉसेस थ्योरम है, इसे हम गॉसेस प्रिंसिपल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गॉसेस लॉ भी बोलते हैं और गॉसेस प्रिंसिपल भी बोलते हैं, ठीक है। बच्चे तो गैस वैस पढ़ते रहते हैं, गैस नहीं है गॉसेस है या गॉस थ्योरम आप बोल सकते हो इसको, ओके। इसकी एप्लीकेशन है भाई, तीन एप्लीकेशन है इसकी। पहली कौन सी है? इनफाइनाइटली लॉन्ग स्ट्रेट वायर, दूसरी है uniformly charge infinite plane sheet, और फिर उसके बाद स्फेरिकल थिन शेल है, केवल इनसाइड और आउटसाइड कर दिया। अरे भाई ऑन भी कर देते, ऑन स्फीयर पे क्या दिक्कत थी इनको? कुछ नहीं है बच्चों, बस इनके चोंचले हैं, फालतू का बकवास करते हैं इनको, और कुछ नहीं करना होता है। अच्छा, इसमें डिलीट क्या है? What is deleted in this chapter? Deleted nothing बच्चों, इस चैप्टर में आपको कुछ डिलीट करके नहीं दे रखा, आपको सब कुछ पढ़ना है जो भी है, नथिंग इज डिलीटेड here, ठीक है, कुछ भी डिलीट नहीं है। न्यूमेरिकल जरूर करना। तो गॉस थ्योरम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, this is the most important. यहां से पाँच नंबर तक का सवाल आता है भाई, कितने मार्क्स का? फाइव मार्क्स का सवाल आता है, पाँच नंबर का। अच्छा, केस स्टडी भी है, याद रखना, ठीक है, सोर्स बेस्ड क्वेश्चन भी होंगे। अगला जो टॉपिक है बच्चों वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस, ये नेक्स्ट चैप्टर है। सेकंड चैप्टर आप कह सकते हो कि भाई जो first second third fourth chapter, चार चैप्टर को करने में आपको लगभग पूरे एक महीने लग जाएंगे, दो महीने लग जाएंगे, ये ध्यान रखना। मतलब आप लेट करके चल लो कि आपकी, आ, साठ क्लासेस, सिक्सटी, बहुत ज़्यादा लग रही है आपको, लेकिन बहुत कम है इन चैप्टरों के लिए, न्यूमेरिकल्स और थ्योरी समेत करने के लिए। हाँ, तो इसलिए लगे रहना भाई, डेली पढ़ते रहो तो सब हो जाएगा। इसमें आप पढ़ोगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल देखो यहीं से पोटेंशियल का कॉन्सेप्ट आता है, जो आप पढ़ते हो ना वोल्टेज वगैरह, पोटेंशियल डिफरेंस, वो यहीं से कॉन्सेप्ट है, यहीं से इसका कॉन्सेप्ट होता है। Electric potential V equal to K Q by R करके इसका फॉर्मूला है बच्चों, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पढ़ोगे, यानी कि भाई ए एक आ, मतलब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक चार्ज को ले जाने में कितना वर्क डन किया जा रहा है, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं। यानी दो चार्ज के बीच में या फिर दो पॉइंट के बीच में जो पोटेंशियल में डिफरेंस आएगा, ठीक है, इनमें जो अंतर है पोटेंशियल में डिफरेंस, उसे हम बोले पोटेंशियल डिफरेंस। भाई इसी में आप पढ़ोगे electric potential due to a point charge, due to a point charge, तो भाई ये होता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। फिर डाइपोल है, डाइपोल में देखो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, आ, एक में तो होता है आपका K Q by R square minus A square करके आएगा, K P by K P by R square minus A square करके एक तो मतलब के क्यू बाई एक में आर प्लस ए हो गया और एक में आर माइनस ए हो गया, ऐसे करके आता है, ठीक है बच्चों। तो इससे एक्सप्रेशन हम निकाल सकते हो। ये तो एक्सेल पोजीशन पे हो गया, एक्सेल पोजीशन पे इलेक्ट्रिक डाइपोल, ठीक है, और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। और एक होता है इक्वेटोरियल पे, इक्वेटोरियल पे जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है ना वो होता है बच्चों जीरो, इक्वेटोरियल पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो हो जाता है। Electrical potential energy of system of two point charge, भाई ये बिल्कुल वैसे जिससे आपने ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी निकाला था सेम वैसे ही है। जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी होती है K Q one Q two by R होता है, ठीक है, K Q one Q two by R के बराबर होता है, ये ध्यान रखना। चलिए चलो, एक है इसमें electric dipole in electrostatic field, यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड का मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड ही है, ठीक है। तब यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होती है डाइपोल के अंदर वो होता है minus P E cos theta, theta theta two minus cos theta one, ठीक है। एक ये फॉर्मूला है और एक फॉर्मूला बच्चों ये है, ये फॉर्मूला आप मोस्ट पॉपुलरली यूज करोगे, मोस्टली क्वेश्चनों में ये वाला फॉर्मूला यूज किया जाता है, बट लेकिन ये वाला फॉर्मूला भी याद रखना, कई बार ये फॉर्मूला भी पूछ लिया जाता है। चलो कंडक्टर और इंसुलेटर में डिफरेंस पूछेंगे, ये फर्स्ट चैप्टर में भी आपने थोड़ा बहुत पढ़ा है इसके बारे में। कंडक्टर वो होते हैं जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, इंसुलेटर वो होता है जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। सिंपल सी बात है। फ्री चार्ज के बारे में पढ़ोगे, बाउंड चार्ज के बारे में पढ़ोगे इनसाइड अ कंडक्टर कि भाई कौन से चार्ज कंडक्टर पे फ्री चार्ज कब होगा और बाउंड चार्ज कब होगा। फिर इसके बाद बच्चों आता है डाइलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन। तो डाइलेक्ट्रिक एक तरह से मटेरियल होता है, ठीक है। डाइलेक्ट्रिक वो सब्सटेंस होते हैं जिन पे इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट परमानेंट होता है, परमानेंट इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट हो, ठीक है, आप ये कह सकते हो। और आप ये कह सकते हो कि आ, कि इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन का मतलब जिन आ, अगर कोई हमारे पास नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स है तो उसको हमें क्या करना होता है, पोलराइज करना होता है। तो मतलब इनके नेगेटिव और पॉजिटिव पोल्स को हम क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। तो इसे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन बोलते हैं। कैपेसिटर पढ़ोगे इसके बाद बच्चों, चार्ज स्टोरिंग कैपेसिटी को कैपेसिटर बोलते हैं, ठीक है। डिवाइस है ये, और इसकी जो कैपेसिटी मेजर करता है उसे हम क्या बोलेंगे, कैपेसिटेंस बोलेंगे। मैं हल्का हल्का बेसिक बेसिक आइडिया देता रहूंगा आपको, ओवरव्यू मिल जाएगा चैप्टर का, फिर आप आराम से जाके चैप्टर को पढ़ते रहना। अब नाउ यहाँ पे जो कैपेसिटेंस होता है, क्यू इक्वल टू जो होता है सीवी के बराबर होता है, Q equal to CV यानी C equal to Q upon V होता है। आप ये देख सकते हो, वी यहाँ पे पोटेंशियल है, क्यू यहाँ पे इलेक्ट्रिक चार्ज है, ठीक है। और यहाँ पे पैरेलल प्लेट कैपेसिटर यानी कि कैपेसिटर हो गया, कैपेसिटेंस इन कॉम्बिनेशन सीरीज और पैरेलल में पढ़ोगे। सीरीज की अगर हम बात करते हैं, कैपेसिटर के सिंबल होता है बच्चों, ये सीरीज में ऐसे हो गया सी वन सी टू, तो यहाँ पे जो सीरीज में कैपेसिटेंस कैपेसिटर होगा तो one by C equal to one by C one plus one by C two हो जाएगा। इसे हम बोलते हैं इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस, ठीक है। ऐसे अगर पैरेलल में दो कैपेसिटर को कनेक्ट किया गया है पैरेलल कॉम्बिनेशन में, इस तरीके से पैरेलल कॉम्बिनेशन है सी वन और सी टू, तो बच्चों इस केस में जो कैपेसिटर्स हो जाएगा C one plus C two हो जाएगा, इसकी जो कैपेसिटी है कैपेसिटेंस इसकी C one plus C two हो जाएगा पैरेलल कॉम्बिनेशन में। हाँ उल्टा होता है, पैरेलल में रेजिस्टेंस क्या होता है, one upon R equal to one by R one plus one by R two होता है, आपने पढ़ा था रेजिस्टेंस के बारे में। और सीरीज में रेजिस्टेंस क्या होता है, R equal to R one plus R two होता है, बट इसमें उल्टा होता है, रेजिस्टेंस का अपोजिट होता है। ओके चलिए आगे जो नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों, यहाँ पे आपको जो पढ़ना है वो है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। मतलब दो कैपेसिटर है, ठीक है, मतलब दो प्लेट्स हैं, इनको पैरेलली हेल्ड कर दिया है, इसे हम कैपेसिटर बोल रहे हैं। और इसके बीच में सेपरेशन डी है, ठीक है, ये एयर है बीच में, ठीक है, इसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, डाइलेक्ट्रिक जो परमिटिविटी है जो इसकी ई नॉट एप्सिलॉन नॉट है। तब इस केस में जो कैपेसिटेंस की वैल्यू आती है बच्चों, epsilon naught A by D करके आती है। ये फॉर्मूला है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में कैपेसिटेंस का फॉर्मूला है। डाइलेक्ट्रिक अगर ऐड कर दिया जाए तो भाई ये के टाइम्स बढ़ जाएगा, के को हम डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट बोलते हैं। और अगर कोई स्मॉल मतलब कोई भी स्मॉल थिन प्लेट अगर बीच में इंसर्ट कर दिया जाए जिसकी थिकनेस टी है, तब इस केस में जो कैपेसिटेंस का फॉर्मूला होता है वो एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन में डी प्लस में।
डी प्लस में D minus T by K करके आता है, ऐसे कुछ करके फॉर्मूला आता है बच्चे यहाँ पे, डी बाई के करके आएगा, डी माइनस बच्चों, डी माइनस होता है, डी माइनस में डी माइनस टी ऐसे करके फॉर्मूला है, एप्सिलॉन not a upon में डी माइनस टी प्लस में टी बाई के, ऐसे करके फॉर्मूला है बच्चों, ठीक है, इसका ध्यान रखना। ये फॉर्मूला है आपका पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का, ये फॉर्मूला आता है रिजल्टेंट। ओके, चलिए अब इसमें जो नेक्स्ट टॉपिक है यहाँ पे, जो नेक्स्ट टॉपिक है यहाँ पे, capacitance of parallel plate capacitor with और विदाउट डाइलेक्ट्रिक मीडियम हो गया, ठीक है। एनर्जी स्टोर इन कैपेसिटर, इसकी कोई डेरिवेशन नहीं करनी है, नो डेरिवेशन, ठीक है, नो डेरिवेशन। हाँ, इससे रिलेटेड, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स एग्जाम में आएँगे, थ्योरी भी और डेरिवेशन भी, ठीक है, न्यूमेरिकल भी और थ्योरी प्लस डेरिवेशन आपको यहाँ से करनी पड़ेगी, ठीक है। एनर्जी स्टोर इन कैपेसिटर का जो फॉर्मूला होता है बच्चों, वो होता है हाफ सी वी स्क्वायर करके। इसके तीन फॉर्मूले हैं, Q square by two V करके भी एक फॉर्मूला है, कैसे आएगा, सी इक्वल टू होता है क्यू अपॉन में वी, ठीक है, क्यू अपॉन में वी होता है। तो एक तो ये फॉर्मूला है इसका, और एक फॉर्मूला और है इसमें, ठीक है, ऐसे दो तीन फॉर्मूले इसके हैं कुल मिला के। और इसके बाद फॉर्मूला ओनली पूछा है इन्होंने, फॉर्मूला बस पढ़ना है आपको। अब देखो इसमें डिलीट क्या क्या है, आपको ये सब सेकंड चैप्टर में पढ़ना है आपको बच्चों, क्या पढ़ना है आपको, सेकंड चैप्टर के अंदर ये सब आपको पढ़ना है। अब इसमें डिलीट क्या क्या है ये देखो जरा, ठीक है, इसमें डिलीट क्या क्या है, डिलीट बताता हूँ क्या क्या है इसके अंदर। देखो Van de Graaff generator, Van de, Van de Graaff, ऐसे कुछ नाम है इसका, जिराफ जनरेटर नहीं आ रहा सिलेबस में, ठीक है। और एक फॉर्मूला था इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी डेंसिटी, एक एनर्जी डेंसिटी का फॉर्मूला होता है half epsilon naught E square करके। ये कहीं जिक्र तो नहीं है बट लेकिन आपको करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये एनर्जी में ही आ जाता है, तो ये इन्होंने जिक्र नहीं किया बट ये हिडन टॉपिक है, ठीक है। और ये वाला डिलीटेड टॉपिक है, ये यहाँ पे डिलीट है, बाकी इसके अंदर कुछ डिलीट नहीं कर रखा है, डिलीटेड टॉपिक है। और हाँ, एक है इसके अंदर जो टॉपिक डिलीट कर रखा है वो है कॉमन पोटेंशियल। हालाँकि इन्होंने कहीं जिक्र तो नहीं किया है बट आपको उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल बनाने पड़ेंगे भाई, क्योंकि कुछ न्यूमेरिकल्स हैं जो कॉमन पोटेंशियल पे बेस्ड होते हैं। हाँ बट अगर आप आगे की तैयारी करोगे तो भाई ये सब ज़रूर पढ़ना पड़ेगा आपको, कुछ डिलीट नहीं होता है। वैन डी जनरेटर में भी कॉमन पोटेंशियल का भी आ, मतलब एक तरह से उसी पे बेस्ड है ये पूरा का पूरा। चलो आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पे करंट इलेक्ट्रिसिटी। करंट इलेक्ट्रिसिटी में भाई क्या क्या पढ़ोगे? सबसे पहले करंट की डेफिनेशन क्या होती है? The rate of flow of electric charge current होता है। Flow of electric charge in metallic conductor पढ़ोगे यहाँ पे उसके बाद, ठीक है। ड्रिफ्ट वेलोसिटी पढ़ोगे। ड्रिफ्ट वेलोसिटी होता है एवरेज स्पीड होती है इलेक्ट्रॉन की, जो एक कंडक्टर के, एक कंडक्टर में एक एंड से दूसरे एंड तक जाने में जो एवरेज स्पीड होती है एक इलेक्ट्रॉन की, उसे हम बोलते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो मतलब इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ तक जाने में, यहाँ से यहाँ तक जाने में उसकी स्पीड क्या थी एवरेज, ठीक है, उसे हम बोलते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी, ड्रिफ्ट हो जाना, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है ई ई टाउ अपॉन में एम करके फॉर्मूला है। टाउ यहाँ पे रिलैक्सेशन टाइम है, एम मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और इलेक्ट्रॉन हो गया, यानी क्वांटम ऑफ इलेक्ट्रॉन आप कह सकते हो। उसके बाद मोबिलिटी पढ़ोगे। मोबिलिटी का मतलब कितने इलेक्ट्रॉन मोबाइल है किसी कंडक्टर के अंदर, कितना फ्रीली इलेक्ट्रॉन मूव कर सकते हैं कंडक्टर के अंदर, उसे हम मोबिलिटी बोलते हैं। Drift velocity per unit electric field होता है बच्चों ये, ठीक है। उसके बाद रिलेशन पढ़ोगे करंट इलेक्ट्रिसिटी के साथ, ये फॉर्मूला है वी डी इक्वल टू यानी V I equal to van, V D A N E, ये फॉर्मूला है बच्चों, ठीक है। यहाँ पे आपका एक करंट डेंसिटी का टॉपिक आता है। करंट डेंसिटी का मतलब होता है करंट पर यूनिट एरिया, यही करंट डेंसिटी है। और जो करंट डेंसिटी होगा बच्चों वो क्या आ जाएगा, वी एन ई करके इसका फॉर्मूला बन जाता है, ठीक है। चलो आगे जो टॉपिक है बच्चों नेक्स्ट इसके अंदर आ, वो है ओम्स लॉ। ओम्स लॉ यहाँ पे ड्राइव भी करोगे आप, आप यहाँ पे ओम्स लॉ को ड्राइव करोगे। ओम्स लॉ क्या होता है, V directly proportional to I होता है, V is directly proportional to I होता है, ओम्स लॉ होता है, यानी V equal to क्या हो गया, I R हो गया। V equal to क्या हो जाएगा बच्चों, I R हो जाएगा। So V equal to I R. और यहाँ पे एक और आप फॉर्मूला पढ़ोगे वैसे तो, ठीक है, जो फॉर्मूला यहाँ पे निकल के आता है रेजिस्टेंस का ही होता है वैसे तो, आर इक्वल टू क्या होता है, रो एल अपॉन में ए करके होता है, ठीक है ना, यानी एम अपॉन में एन ई स्क्वायर टाउ करके ये फॉर्मूला आता है, एल बाई ए करके। ये होता है आपकी रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला बच्चों, ये रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला है ए अपॉन में L, N E square L, A upon में एल, ये रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला है यहाँ पे, ठीक है ना। और ये जो यहाँ पे आप देख रहे हो, ठीक है, रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला, ये इसको हटा दो फिलहाल, ये रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला होता है एम अपॉन में एन ई स्क्वायर टाउ करके, ठीक है। तो ये आप इसके अंदर पढ़ोगे डेरिवेशन से बच्चों, और ये पूछी भी गई है, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, आप ये कह सकते हो। वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स है, लीनियर और नॉन लीनियर वाला, ओमिक और नॉन ओमिक रीजन कहते हैं इसको हम, ठीक है। फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी आ जाती है, पावर आ जाती है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी का मतलब क्या हो गया भाई, वर्क डन ही हो गया एक तरह से, यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी अगर आपको निकालना है तो आप यहाँ पे H equal to I square R T करके निकालते हो। ये जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग है, इफ यू रिमेंबर, ठीक है, ये जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग बोलते हैं इसको हम। और इलेक्ट्रिकल पावर वी आई हो गया, तो यानी वी स्क्वायर बाई आर आप पैरेलल कॉम्बिनेशन में यूज करोगे और आई स्क्वायर आर आप किसमें यूज करोगे, सीरीज कॉम्बिनेशन में यूज करोगे। चलो नेक्स्ट टॉपिक जो बच्चों आप पढ़ोगे इस करंट इलेक्ट्रिसिटी में, करंट इलेक्ट्रिसिटी में जो अगला टॉपिक है आप जो पढ़ने जाओगे बच्चों वो है आपका, अ, टेम-, अ, temperature dependency, temperature dependency of resistance, यानी इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल पढ़ोगे उसके बाद। अच्छा, इसके बारे में बताता हूँ पहले, टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टिविटी क्या होता है ये आप लोग पढ़ के आए हो, ठीक है। थर्मल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर में था ये, आपने वहाँ पढ़ा था, if you remember, L equal to L naught one plus alpha delta T, ठीक है। अल्फा होता है थर्मल कॉफिशिएंट, याद आया, थर्मल कॉफिशिएंट। तो ऐसे यहाँ पे जो आर होता है, R equal to R naught plus one plus alpha delta T. कैसे रेजिस्टेंस टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर बढ़ने पे रेजिस्टेंस कम होता है, ज्यादा होता है, ये सब आप इसके अंदर पढ़ोगे। ऐसी रेजिस्टिविटी जो होती है ना बच्चों मटेरियल की, ये कांस्टेंट नहीं होती है, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, ठीक है। ओम्स लॉ का एक इंपॉर्टेंट, अ, ओम्स लॉ का एक, अ, लिमिटेशन है कि ओम्स लॉ के लिए जो टेम्परेचर होना चाहिए वो कांस्टेंट होना चाहिए, तब जाके आप फॉलो कर सकते हो इसको, ठीक है। उसके बाद बच्चों इंटरनल रेजिस्टेंस पढ़ोगे। देखो आपने देखा होगा जो बैटरी होती है वो कुछ टाइम बाद चलना बंद हो जाती है, ना तो चार्ज हो सकती है और ना ही वो, आ, मतलब धीरे धीरे, आ, उसकी जो चार्ज स्टोरिंग कैपेसिटी है वो कम हो जाती है। आप देखना जो मोबाइल के साथ मोबाइल बैटरी भी ऐसी होती है बच्चों, इसे हम डैनियल सेल बोलते हैं, ठीक है, ड्राई सेल भी बोल सकते हैं इसे हम। तो ये बैटरी कुछ टाइम के बाद बंद हो जाती है, ऐसा क्यों? क्योंकि उसमें जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है ना वो बढ़ना शुरू हो जाता है। तो बैटरी, बैटरी में भी, ये बैटरी है सपोज, ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज, ये नेगेटिव टर्मिनल इसका, ये पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल हो जाएगा। तो इसका भी एक इंटरनल रेजिस्टेंस है। समय के साथ जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है ये बढ़ता जाता है, ठीक है। बड़ा होगा तो क्या होगा भाई, रेजिस्टेंस इसका बढ़ेगा तो करंट इसके अंदर जो होगा वो कम ड्राइव होगा, एनर्जी कम ये स्टोर कर पाएगा। पोटेंशियल डिफरेंस पढ़ोगे बच्चा, फिर ईएमएफ ऑफ सेल पढ़ोगे। ईएमएफ ऑफ सेल में यहाँ पे सीरीज है एक तो, ठीक है, ईएमएफ सेल में आप सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन पढ़ोगे। एक तो सीरीज कॉम्बिनेशन है इसके अंदर, ठीक है, और एक, अरे यार क्या बना, रेजिस्टेंस बना दिया मैंने, नो नो नो, एक तो यहाँ पे सीरीज कॉम्बिनेशन है, ठीक है, जिसमें पोलैरिटी सेम डायरेक्शन में है, ठीक है, ये सेम डायरेक्शन पोलैरिटी है, और एक केस में पोलैरिटी अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है, इस तरीके से माइनस माइनस प्लस माइनस इनको जोड़ दिया जाएगा। ये तो हो गया सीरीज कॉम्बिनेशन बच्चों, दो कॉम्बिनेशन सीरीज का है। सीरीज में जो इक्विवेलेंट ईएमएफ होता है E one plus E two के बराबर होता है, ठीक है, और ऐसे एक पैरेलल केस में होता है बच्चों, पैरेलल में भी कुछ इस तरीके से आएगा, यहाँ पे ये ई वन ई एम एफ हो गया, ये ई टू ई एम एफ हो गया, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में होता है ये कुछ इस तरीके से आता है, E by R equivalent equal to E one upon R one plus E two by R two, ये फॉर्मूला आता है यहाँ पे।
अब बच्चों यहाँ पे एक चीज और पूछा जाता है, ठीक है, इसमें दो ईएमएफ ऑफ सेल का सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ईएमएफ, तो ये ध्यान रखना। उसके बाद यहाँ पे जो है आपका है, अ, किरचॉफ्स रूल। वाह भाई, यहाँ से न्यूमेरिकल आता है, ये न्यूमेरिकल वाला टॉपिक है। दो लॉ होते हैं किरचॉफ्स के, एक होता है यहाँ पे जंक्शन लॉ, एक तो होता है इसमें किरचॉफ जंक्शन लॉ और एक होता है इसमें किरचॉफ्स लूप लॉ, ठीक है। कौन सा होता है? लूप लॉ होता है। जंक्शन लॉ में क्या होता है बच्चों, ये करेंट, करेंट वाला लॉ है और ये पोटेंशियल वाला लॉ है, ठीक है। यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ चार्ज होता है और यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे बेस्ड ये सेकंड लॉ है, ठीक है। किरचॉफ फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ दो होते हैं इसमें, ध्यान रखना है इस बात का। अब थर्ड चैप्टर में आप आगे क्या पढ़ने वाले हो बच्चों, व्हीटस्टोन ब्रिज। देखो अब इसमें लास्ट टॉपिक है व्हीटस्टोन ब्रिज। आपको जस्ट, अ, यहाँ पे क्या होता है, चार रेजिस्टेंस होते हैं, ठीक है, इस तरीके से वो ब्रिज बनाते हैं ऐसे करके, और यहाँ पे एक गैल्वेनोमीटर लगा दिया जाता है, ठीक है, और ये नल डिफ्लेक्शन होता है। ये रेजिस्टेंस हो गया, मान लो ये रेजिस्टेंस, ये पी हो गया, ये क्यू हो गया, ये आर हो गया, आर एस हो गया, तो जो पी बाई एस हो जाएगा क्यू बाई आर करके, यानी कि जो एडजेसेंट साइड में जो रेजिस्टेंस है इनका जो रेशियो होता है वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। यही व्हीट, व्हीटस्टोन ब्रिज है। अब बच्चों डिलीट क्या है इस टॉपिक में, डिलीटेड क्या क्या है? डिलीटेड बच्चों इसमें एक तो मीटर ब्रिज डिलीट है, मीटर ब्रिज को डिलीट कर दिया इन्होंने। दूसरा इसके अंदर जो बच्चों डिलीट कर रखा है, दूसरा जो इसके अंदर डिलीट कर रखा है, अ, मीटर ब्रिज के बाद, मीटर ब्रिज के बाद जो इसमें डिलीट कर रखा है बच्चों वो है, अ, क्या कहते हैं, पोटेंशियोमीटर। पोटेंशियोमीटर आपके सिलेबस से डिलीट है, बट आपको ये दोनों ही टॉपिक पढ़ने हैं, रीड करने हैं। अच्छा, ये जो टॉपिक है ना आपका कहाँ पे इन्होंने डाल दिया है, इन्होंने ये टॉपिक डाल रखा है आपका प्रैक्टिकल में। कहाँ पे डाल दिया है? प्रैक्टिकल में। जब थ्योरी नहीं पता तो प्रैक्टिकल खाक करोगे, कुछ नहीं कर पाओगे। तो ध्यान रखना प्रैक्टिकल में यूज होगा, प्रैक्टिकल में बस प्रैक्टिकल की तरह करके निकल जाओगे, थ्योरी नहीं कर पाओगे इसकी। बट इस पे बेस्ड नीट में, नीट में, जेई में, सीयूटी में, सीयूईटी में भाई क्वेश्चन आएँगे, डेफिनेटली आएँगे, तो छोड़ना मत इसको, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अब भाई आ जाते हैं हम magnetic effect of electric current, ठीक है, एंड मैग्नेटिज्म। इसमें दो चैप्टर हैं, एक तो मूविंग चार्जेस हैं। देखो जो स्टेशनरी चार्ज होते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड, और जो मूविंग चार्ज होते हैं वो क्या प्रोड्यूस करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड। अगर चार्जेस अनएक्सेलरेटेड है तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों प्रोड्यूस करेगा। अगर चार्जेस एक्सेलरेटेड है तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड और ईएम वेव दोनों बनाएगा। ठीक है, एक चैप्टर में आप ये सब पढ़ोगे।
कॉन्सेप्ट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, दो पहले मैग्नेटिक फील्ड होता क्या है, ठीक है, बी इक्वल बी आपने पढ़ा होगा, magnetic field is a region in which, uh, जो मैग्नेट है वो किसी भी, uh, जो, uh, क्या कहते हैं जिनमें, uh, मेटल हो गया, कॉपर, निकेल, इन पे क्या कर सकता है, uh, कॉपर नहीं सिर्फ मेटल, uh, इन पे जो आयरन है, uh, कॉपर है, uh, हम्म, तो मैग्नेटिक फील्ड एक्चुअली में होता है क्या बच्चों, फील्ड होता है किसी मैग्नेट के चारों तरफ, ठीक है, या कोई भी जो मूविंग चार्जेस है, ठीक है, उसके चारों तरफ एक जो फील्ड जनरेट होगा, ठीक है, उसे मैग्नेटिक फील्ड बोलेंगे। इस फील्ड में कोई भी अनदर चार्ज या कोई भी जो मटेरियल जिनमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होती है वो इसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड भी रिपल्सिव और अट्रैक्टिव दोनों हो सकते हैं, मतलब इसमें जो मैग्नेटिक फोर्स होता है रिपल्सिव और अट्रैक्टिव दोनों ही होते हैं, एज लाइक इलेक्ट्रिक चार्ज। बिल्कुल इलेक्ट्रिक जो चार्ज है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड जो आप पढ़ते हैं और इलेक्ट्रिक चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड आपने जो चैप्टर पढ़ा होगा फर्स्ट चैप्टर में, उसी का एनालॉगी इसके अंदर। जैसे आप आपने इलेवेंथ क्लास में सेवन चैप्टर में पढ़ा था रोटेशन में, एनालॉगी था पूरा ट्रांसलेशनल मोशन का, वैसे इसमें भी एनालॉगी है एकदम। अब बच्चों बायोट सेवार्ट लॉ पढ़ोगे भाई, यहाँ से आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड की बेसिक डेफिनेशन स्टार्ट होती है, ठीक है। बायोट सेवार्ट लॉ में क्या होता है, कोई भी एक करंट कैरिंग वायर है, ठीक है, उसमें एक करंट एलिमेंट लेट कर लेते हैं I D L करके, ठीक है। यहाँ पे कोई पॉइंट है, इस पॉइंट पे आपको फील्ड निकालना होता है, तो यहाँ पे जो फील्ड होता है वो एक्चुअली में I D L sine theta by R square के बराबर होता है, और यहाँ पे कांस्टेंट होता है जिसे हम बोलते हैं mu naught by four pi. जो म्यू नॉट होता है इसे हम बोलते हैं परमिएबिलिटी। देखो फर्स्ट चैप्टर में क्या था, परमिटिविटी था, और यहाँ पे क्या है, परमिएबिलिटी है। उसके बाद बच्चों एम्पियर सर्किटल, अच्छा इसकी एक एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन बता ही देता हूं मैं एप्लीकेशन क्या है इसकी। इसकी एप्लीकेशन है कि भाई एक कोई भी यहाँ पे, आ, चा, आ, कोई भी एक करंट कैरिंग रिंग है, करंट कैरिंग सर्कुलर लूप है या रिंग लेट कर लो, इसके एक्सिस पर, एक्सिस पर इलेक्ट जो मैग्नेटिक फील्ड है, एक्सिस पर मैग्नेटिक फील्ड हमें निकालना है। कहाँ पे, एक्सिस पे मैग्नेटिक फील्ड हमें निकालना है। तो एक्सिस पे जो मैग्नेटिक फील्ड का इसमें जो फॉर्मूला होता है वो आता है आई आई ए स्क्वायर अपॉन में आई पाई ए स्क्वायर करके था इसका फॉर्मूला बच्चों, ठीक है, आई पाई ए स्क्वायर करके आता है इसका फॉर्मूला, और नीचे आ जाता है कुछ A square plus X square की पावर थ्री बाई टू करके इसका फॉर्मूला बनता है। ये भी नहीं है, आई ए स्क्वायर करके ये फॉर्मूला है इसका कुछ ऐसा, ठीक है। तो करेंगे जब आएगा डिस्कशन करेंगे सारी चीजें कि होता क्या है ये सब। और इसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों वो है एम्पियर सर्किटल लॉ। भाई एम्पियर सर्किटल लॉ और इसकी एप्लीकेशन, जैसे गॉसेस लॉ था, ठीक है, यहाँ पे एम्पियर सर्किटल लॉ है।
अब गॉसेस जैसे एम्पियर सर्किटल लॉ में क्या होता है, जो मैग्नेटिक फील्ड होता है, जो line integral of magnetic field है, वो किसके बराबर होता है बच्चों, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बराबर और मैग्नेटिक फ्लक्स के बराबर होता है। क्या बोल दिया मैंने? हाँ, तो यहाँ पे जो एम्पियर सर्किटल लॉ है बच्चों, इसका, इसका जो स्टेटमेंट कुछ ऐसे है कि जो लाइन इंटीग्रल जो मैग्नेटिक फील्ड है, लाइन इंटीग्रल मैग्नेटिक फील्ड, वो mu naught times I net current passing through a closed loop, जो क्लोज लूप है वहाँ से जो नेट करंट पास हो रहा है, ठीक है, तो जो लाइन इंटीग्रल मैग्नेटिक फील्ड होगा वो mu naught times I net current होगा। उसके बाद यहाँ पे इसके दो एप्लीकेशन है, इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर, ठीक है, इस पॉइंट पे हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, बार बार इलेक्ट्रिक फील्ड बोल रहा हूँ, मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, तो इसका जो फॉर्मूला आता है बच्चों वो आता है म्यू नॉट आई अपॉन में टू पाई आर करके फॉर्मूला इसका। और उसके बाद यहाँ पे आ, एक है हमारा स्ट्रेट सोलेनॉइड है, फिर यहाँ पे अच्छा एक सर्कुलर लूप भी है, सर्कुलर लूप में जो करंट पास होता है तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड बनाता है अपने, अपने चारों तरफ ये लूप्स के फॉर्म में, तो इसका जो फॉर्मूला होता है बच्चों वो होता है mu naught, mu naught I upon में, म्यू नॉट आई अपॉन में टू आर होता है, ठीक है। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रहता है बच्चों को, अगर स्ट्रेट वायर है तो भाई टू पाई आर नीचे, और अगर सर्कुलर कोई वायर है, ठीक है, सर्कुलर लूप है तो टू आर नीचे आएगा, पाई नहीं आता इसके अंदर। अगला जो बच्चों है इसके अंदर इसी की एप्लीकेशन है, स्ट्रेट सोलेनॉइड बोलते हैं हम इसको, क्वालिटेटिव ट्रीटमेंट बोला है केवल, ठीक है ना। क्वालिटेटिव का मतलब एक, एक क्वांटिटेटिव होता है, एक क्वालिटेटिव होता है। क्वालिटेटिव का मतलब बच्चों केवल जस्ट आपको फॉर्मूला वॉर्मूला देखना है और कुछ नहीं है इसमें, बस फॉर्मूला एक्सप्लेन करो, फॉर्मूला देखो, डेरिवेशन नहीं है इसके अंदर। क्वालिटेटिव का मतलब हो गया नो डेरिवेशन, ठीक है, तो आपको इसकी डेरिवेशन नहीं पढ़नी है, बस खत्म बात। Force on a moving charge in a, अच्छा इसका फॉर्मूला क्या होता है, जो मैग्नेटिक फील्ड होता है सोलेनॉइड के अंदर, इनसाइड, इनसाइड सोलेनॉइड, ठीक है, म्यू नॉट एन आई होता है। इसको बुनी करके आप रीड कर सकते हो, ठीक है, आप इसको बुनी करके रीड कर सकते हो। चलिए अगला जो यहाँ पे बच्चों टॉपिक है वो है यहाँ पर कौन सा है, कौन सा है, force on a moving charge in a magnetic field and electric field. दो मैग्नेटिक फील्ड में जो फोर्स है वो तो होता है क्यू वी क्रॉस बी के बराबर, और इलेक्ट्रिक फील्ड में आप पढ़ के आए हो फोर्स क्या होता है, क्यू ई के बराबर होता है, ठीक है। इसे हम बोलते हैं लॉरेंज फोर्स, क्या बोलते हैं, Lorentz force, Lorentz force में एक्चुअली में दोनों फोर्स आ जाते हैं, एफ ई प्लस में एफ बी, क्योंकि जो मूविंग चार्ज होता है वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों प्रोड्यूस करता है। Force on a current carrying conductor in uniform magnetic field, तो मतलब कोई कंडक्टर है जिसमें करंट पास हो रहा है, इसको मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया गया है, ठीक है, ये इसके साथ थीटा एंगल बना रहे हैं, तब यहाँ पे जो फोर्स होता है बच्चों उसको आप बिल साइन थीटा करके याद रख लेना। क्या रखोगे, यहाँ पे जो फॉर्मूला है फोर्स का वो आ जाएगा बिल, बिल साइन थीटा, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला है, इसको ऐसे याद रख लेना। उसके बाद यहाँ पे जो बच्चों आता है नेक्स्ट है डेफिनेशन ऑफ, अच्छा अब यहाँ पे तो एक और है, दो अगर uh, यहाँ पे बोला है force between two parallel current carrying conductor, दो कंडक्टर है जिसमें करंट पास हो रहा है, ओके, तो इसके बीच में जो डिस्टेंस आर है वो है लेट सपोज, तो फोर्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, दोनों कंडक्टर लाइक चार्जेस एक दूसरा जो लाइक करंट है एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, इस केस में ऐसा होता है, और अनलाइक करंट एक दूसरे को रिपेल करते हैं इस केस में। तो फोर्स यहाँ पे क्या होता है, mu naught I one I two by two pi R करके आता है। Force acting per unit length का फॉर्मूला है बच्चों ये, इस बात का ध्यान रखना। चलो ये हो गया पैरेलल वायर्स का हो गया यहाँ पे। अब जो यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक, अच्छा ये वाला इंपॉर्टेंट है, आ, एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये वाला जो पैरेलल वाला है एक टॉपिक यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। टॉर्क वाला है भाई, ठीक है, torque on a, torque on a current loop in uniform magnetic field, torque का जो फॉर्मूला होता है बच्चों यहाँ पे जो आएगा वो आ जाएगा पी, सॉरी टॉर्क का जो फॉर्मूला इसमें वो होता है एम बी साइन थीटा, ठीक है, या आ, बिना साइन थीटा, बिना साइन थीटा, एक ही फॉर्मूला है। ये दो फॉर्मूले बच्चों, एम बी साइन थीटा और बिना साइन थीटा, ठीक है। जो I N A होता है ये मैग्नेटिक मोमेंट होता है, बी यहाँ पे, एम क्या है यहाँ पे मैग्नेटिक मोमेंट है, ठीक है, मैग्नेटिक मोमेंट है। चलो उसके बाद जो यहाँ पे बच्चों नेक्स्ट टॉपिक है करेंट लूप के बाद, करंट, करंट लूप है इसके बाद यहाँ पे करंट लूप मतलब मैग्नेटिक डाइपोल की तरह एक, ये यहाँ पे कोई भी करंट लूप है, इसमें इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है न्यूक्लियस के चारों तरफ, तो ये डाइपोल की तरह एक्ट करता है, मैग्नेटिक डाइपोल की तरह, ऊपर वाला हिस्सा नॉर्थ पोल, नीचे वाला साउथ पोल की तरह एक्ट करता है, उस तरीके से इसको प्रूफ करना होगा, ठीक है। फिर बच्चों गैल्वेनोमीटर है, this is the most important, भाई पाँच नंबर का टॉपिक है, कितने का है, फाइव मार्क्स का टॉपिक, फाइव मार्क्स का टॉपिक है ये वाला, ठीक है। Current sensitivity, conversion ammeter to voltmeter, shunt resistance आप इसके अंदर पढ़ोगे, क्या पढ़ोगे, शंट रेजिस्टेंस भी पढ़ोगे। चलिए नेक्स्ट जो इसके अंदर है fifth chapter, okay fifth chapter में बच्चों क्या क्या पढ़ना है, बड़ा आसान होता है, कोई पढ़ाता भी नहीं इसको, बस कुछ नहीं इसके अंदर देखो जो कुछ चीजें हैं गिनी चुनी, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो बार मैग्नेट, ठीक है, जो बार मैग्नेट है यहाँ पे आप देख सकते हो, bar magnet as a equivalent solenoid, ठीक है, ट्रीटमेंट है ये बताने की भाई जो बार मैग्नेट है सोलिनॉइड की तरह एक्ट करता है। अपने टेंथ क्लास में इसकी थ्योरी पढ़ी थी, यहाँ पे थोड़ा सा आपको एक्सप्लेनेशन ज्यादा देना पड़ेगा। Magnetic field intensity due to a magnetic dipole, bar magnet along axis perpendicular, qualitative treatment, मतलब भाई बस फॉर्मूला याद करना है। क्या करना है? फॉर्मूला ओनली, और कुछ नहीं पढ़ना है। Torque on a bar magnet, uniform, qualitative, केवल फॉर्मूला बच्चों, फॉर्मूला याद करना है, फॉर्मूला ही ओनली, ठीक है। नो डेरिवेशन, नो डेरिवेशन, कोई डेरिवेशन नहीं है। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पढ़ोगे इसके बाद, ठीक है, और मैग्नेटिक प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल्स। अच्छा, पैरा, डाया, फेरो पढ़ा है नहीं सब तो आपने। पैरा क्या होता है? वीकली, जो पैरा मैग्नेटिक होता है, डाया मैग्नेटिक होता है, फेरो। पैरा और फेरो क्या करते हैं? वी, आ, पैरा तो वीकली अट्रैक्ट करेगा मटेरियल को, डाया क्या करता है? रिपेल करता है, है ना, डाया रिपेल करता है, फेरो क्या करता है? स्ट्रांगली अट्रैक्ट करता है। Magnetic substance with example, magnetization of materials, effect of temperature, magnetic properties, ये सब है। अब इसमें डिलीट क्या है बच्चों? दो डिलीट बता देता हूँ क्या क्या है इसमें। फोर्थ चैप्टर में जो डिलीट बच्चों इन्होंने कर रखा है, मैं वो ही बताने जा रहा हूँ, ताकि आप भाई जब आप पढ़ो आगे जाके तो आपको ये ना लगे हमें तो, हमने तो देखा ही नहीं ट्वेल्थ क्लास में, क्या दे दिया ये। दो सी यू टी का एग्जाम दोगे, जेई का एग्जाम दोगे, ठीक है, या नीट का एग्जाम दोगे, कोई सा भी एग्जाम दो बच्चों इसमें से, ठीक है, या कोई भी नेशनल लेवल पे कॉम्पिटिटिव का एग्जाम दोगे तो भाई साइक्लोट्रॉन तो पूछा ही जाएगा, ठीक है, साइक्लोट्रॉन पूछेंगे, हिस्टेरेसिस भी पूछा जाएगा, हिस्टेरेसिस लूप पूछा जाता है, तो ये टॉपिक मत छोड़ना, ठीक है, ऊपर ऊपर पढ़ लेना भले ही, और इसको मत छोड़ना। आपकी वैसे सारी बहुत सारी डेरिवेशन तो ऑलरेडी इन्होंने हटाई दी है, तो इसको भी छोड़ना मत, पढ़ लेना ऐसे ही, ताकि दोबारा मत पढ़ना। एक बार जरूर अपनी लाइफ में ट्वेल्थ क्लास में हो तो ट्वेल्थ क्लास में एक बार जरूर इन टॉपिक्स को पढ़ लेना, बस रीड कर लेना, ठीक है। फिजिक्स से अगर प्यार है तो किस बात का इन सबसे इनकार है। चलो नेक्स्ट जो है लास्ट इसी का पार्ट, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ठीक है, और अल्टरनेट करंट है, ये फर्स्ट बुक में आपके सिक्स और सेवन चैप्टर में आ जाता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की डेफिनेशन, फैराडे लॉ पढ़ोगे, ठीक है, इंट्रोड्यूस, इंड्यूस्ड ईएमएफ पढ़ोगे, करंट पढ़ोगे, इसमें लेंस लॉ आएगा, सेल्फ और म्यूचुअल इंडक्शन आएगा। इसको हम इलेक्ट्रिकल इनर्शिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिकल इनर्शिया बोलते हैं इसको हम बच्चों, ठीक है, which opposes the electric current आप कह सकते हो। तो इलेक्ट्रिकल इनर्शिया ये हो गया यहाँ पे, मतलब, uh, not oppose electric current, oppose the change in electric flux.
Sorry change in magnetic flux, electric flux कह रहा हूँ, मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज को अपोज करता है ये, ठीक है। सेल्फ और म्यूचुअल इंडक्शन, तो करंट चेंजेस को अपोज करेगा, पोटेंशियल चेंजेस को अपोज करेगा, कोई भी चेंजेस अगर लूप अगर हो रहा है कॉइल में तो उसको अपोज करेगा, ठीक है। फैराडेज लॉ इंपॉर्टेंट है भाई, यहाँ से एग्जाम में सवाल डेफिनेटली आता है, पूछा जाता है, लेंस लॉ पे भी सवाल पूछे जाते हैं, ओके। चलो सेवन चैप्टर, सेवन चैप्टर, बस वो सिक्स चैप्टर उतना ही था। सेवन चैप्टर, सिक्स में ही बहुत सारी चीजें डिलीट कर रखी है इन्होंने, और, अ, जैसे, अ, सेल्फ और म्यूचुअल इंडक्टेंस ऑफ सोलिनॉइड इन्होंने नहीं बोला है, तो इस बार शायद वो डिलीट है, ठीक है, नहीं करेंगे, नहीं बोला है तो। चलो अल्टरनेट करंट की डेफ एसी क्या होता है भाई, ठीक है, it not, it is not a air condition, peak RMS value क्या होती है यहाँ पे, ठीक है, अल्टरनेट करंट, वोल्टेज, रिएक्टेंस क्या होता है, इंपीडेंस क्या होता है, एलसीआर सर्किट क्या होता है इसके अंदर, रेजोनेंस क्या होता है, पावर इन एसी का फॉर्मूला क्या है, पावर फैक्टर क्या है, वॉटलेस करंट क्या है, और जनरेटर ट्रांसफार्मर, दो डिवाइसेस हैं, इनको आप पढ़ोगे, ठीक है, एसी जनरेटर और ट्रांसफार्मर। एसी जनरेटर आपके टेंथ में है, पढ़ा होगा आपने, और जिन्होंने नहीं पढ़ा है शायद तो उस टाइम पे डिलीट होगा सिलेबस से ये, लेकिन आपने एसी करंट की डेफिनेशन पढ़ी है। ये करंट वो होता है जो टाइम के साथ चेंज होता है, फ्लक्चुएट करता है, ठीक है। चलिए यहाँ तक तो आपका हो गया अल्टरनेट करंट। अब देखिए इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, एलसीआर सर्किट मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्या है इसमें एलसीआर सर्किट मोस्ट इंपॉर्टेंट? यहां से केस स्टडी बन सकती है, क्या बन सकती है केस स्टडी, पाँच नंबर का, अच्छा चार नंबर की केस स्टडी बनती है आपके में, तो चार नंबर की बनेगी इसमें। नेक्स्ट है electromagnetic waves. Okay, basic idea displacement of current होना चाहिए, ईएम वेव क्या होती है, उनकी characteristics, transverse nature of quality, qualitative idea चाहिए बस ओनली, ट्रांसवर्स नेचर क्या होता है लाइट का, ये पूछा गया ईएम वेव का। अच्छा ईएम वेव का एक फॉर्मूला मैं एक चीज बता देता हूँ, रमील, रमील your, your, Ramil your ex girlfriend, ऐसे करके ये एक स्लोगन है, राइम है, ठीक है। आप पूरी की पूरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो स्पेक्ट्रम वो याद रख सकते हो। आर ए का मतलब यहाँ पे हो गया रेडियो वेव, माइक्रोवेव बच्चों, ठीक है, इंफ्रारेड, ठीक है, विजिबल लाइट, और उसके बाद यहाँ पे ये होता है, कितने हो गए, विजिबल लाइट और यूवी रेज, है ना, यूआर हो गया ना, यूवी रेज, एक्सरे और गामा रेज, ये याद रख लेना। रमील, रमील ऐसे करके, रमील योर, ठीक है, एक्स जी एफ यानी गर्लफ्रेंड, ठीक है। तो radio wave, microwave, infra visible light, ultra sorry UV rays, UV rays है ये, और एक्सरे और gamma ray. Fine. Electromagnetic spectrum, radio wave, microwave, infrared, visible light, ultraviolet यानी यूवी रेज कह सकते हो, एक्सरे, गामा रे, ये सब इसके अंदर आ जाता है। Including elementary fact about their uses, कहाँ पे इनका यूज होता है, इनके सोर्सेस क्या है, वो सब आप इस चैप्टर के अंदर पढ़ोगे। चलिए तीन नंबर का चैप्टर है बच्चों, छोड़ना मत, बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत आसान सा चैप्टर है, छुटकू सा चैप्टर और आसान सा चैप्टर। चलो ray optics and optical instrument, ray optics and optical instrument की बात करते हैं भाई। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट इसके अंदर सबसे पहले आप पढ़ोगे। इस दो पहले ना ये दो, दो साल पहले, एक साल पहले 2021-22 के सिलेबस में डिलीट था, 22-23 में इन्होंने ऐड कर दिया था ये, और इस बार भी ऐड कर रखा है। तुम्हारी मुसीबत बढ़ा दी बेटा, थोड़ा बहुत तो करो, कहीं तो घिसो, एक्स्ट्रा चीज पढ़ो। मिरर फॉर्मूला आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो, one by F is one by V plus one upon U करके था। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट भी आप पढ़ चुके हो। टी आई आर यहाँ से इंपॉर्टेंट स्टार्ट हो जाता है, most important total internal reflection, मतलब यहाँ पे लाइट गई, लाइट बाहर नहीं जाएगी, अंदर ही मुड़ जाएगी, पूरी तरीके से रिफ्लेक्ट हो जाएगी। इसे हम क्रिटिकल एंगल बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्रिटिकल एंगल होता है, इस पे जैसे ही क्रिटिकल एंगल जो है यहाँ पे, इसी पे जो है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट स्टार्ट हो जाता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। चलो अब यहाँ पे जो है मिटाओ इसको सबको। इसमें आप अगले आगे क्या पढ़ोगे, आगे पढ़ोगे आप इसके अंदर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन तो हो चुका है। ऑप्टिकल फाइबर पढ़ोगे, आजकल इसका बहुत यूज है, है ना, जो आप जियो फाई देखते हो, जियो, जियो फाइबर है ना, जियो फाइबर हो गया, या एयरटेल एक्सट्रीम फाइबर हो गया, आजकल चल रहा है ना, ये लगाते हैं जो तीस एम बी पी एस, चालीस एम बी पी एस की स्पीड देते हैं भाई, अनलिमिटेड एक दिन में वाईफाई जो आजकल नया चल रहा है, उसमें ऑप्टिकल फाइबर यूज किया जाता है बच्चों। आजकल वैसे ऑप्टिकल फाइबर ही है, लाइट के रूप में इसके अंदर जो है सिग्नल पहुंचाया जाता है लाइट के फॉर्म में, ठीक है। इसमें टी आई आर होता है, एनर्जी का लॉस बहुत कम होता है, ठीक है, इंटेंसिटी बहुत अच्छी होती है इसकी। जो सिग्नल्स होते हैं बाद में उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट किया जाता है। कहाँ पे? इलेक्ट्रिकल सिग्नल। देख लो आप, आपकी कोई ना कोई बातें लाइट की स्पीड से ट्रांसफर की जा रही होगी इससे, और वहाँ जाके आपकी इस स्टडी, इस जो आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है वो पढ़ रहे होंगे। तो थोड़ा संभल के बच्चों, टेक्नोलॉजी है तो उसका मिसयूज भी है। Refraction at spherical surfaces, spherical surface पे रिफ्रैक्शन, ठीक है, यानी कि लेंसेज है इसमें, थिन लेंस फॉर्मूला है। थिन लेंस फॉर्मूला आपको पता है, one by F is one by V minus one upon U होता है। लेंस मेकर फॉर्मूला, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, ठीक है। मैग्निफिकेशन, पावर ऑफ लेंस है, कॉम्बिनेशन ऑफ थिन लेंस, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Refraction of light through prism आएगा यहाँ पे, प्रिज्म आपने पढ़ा है, ठीक है। तो इसमें जो रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट है वो आप पढ़ोगे, लाइट ऐसे गई, ठीक है। और इसमें आपका जो आता है refraction of light through prism में आप क्या क्या पढ़ोगे, एंगल ऑफ डेविएशन पढ़ोगे, क्या पढ़ोगे, एंगल ऑफ डेविएशन। फिर इसमें मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन भी पढ़ोगे, ठीक है। उसके बाद आ जाता है बच्चों ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। इसमें देखो माइक्रोस्कोप और एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप दो हैं इसके अंदर। एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में रिफ्लेक्टिंग और रिफ्रैक्टिंग टाइप दोनों टेलीस्कोप आप यहाँ पे पढ़ोगे। चलिए अगला जो यहाँ पे बच्चों है वेव ऑप्टिक्स है। वेव ऑप्टिक्स में आप वेव फ्रंट पढ़ोगे, Huygens principle most important topic बच्चों, पहला ही टॉपिक इसमें इंपॉर्टेंट है। मतलब ये जो आप देख रहे हो ना, इसका यूज करके रिफ्रैक्शन और रिफ्रैक्शन लाइट को इसका प्रूफ पूछा जाता है एग्जाम में। क्या आता है, इसका प्रूफ पूछा जाता है, ठीक है। Proof of laws of reflection और रिफ्रैक्शन थ्रू हाइजीन प्रिंसिपल, ठीक है। Interference of Young's double slit experiment, देखो ये टॉपिक जो है ना, इसमें आप देखो no derivation, final expression only. अब इन्होंने डेरिवेशन ही खत्म कर दी, आपका काम और आसान कर दिया, ठीक है। तो यहाँ से बच्चों डेरिवेशन नहीं है तो क्या आएगा, न्यूमेरिकल आएगा, यहाँ से न्यूमेरिकल आएगा सिर्फ ओनली, ठीक है। और यहाँ पे देखो बच्चों diffraction through a central maximum, maxima, ठीक है, width of central maxima, qualitative treatment only. भाई यहाँ से आपकी थ्योरी आएगी, तो एक्सप्लेन करने के लिए पूछा जाएगा हंड्रेड परसेंट, नहीं तो केस स्टडी बनती है यहाँ से। क्या बनती है, केस स्टडी। कुछ है ही नहीं इस बार, डिलीट ही कर दिया आपका सारा ये तो, इस बार इन्होंने सारा कुछ ये डिलीट कर दिया है, कुछ इतना खास नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं भाई, डुअल नेचर। नेक्स्ट टॉपिक है dual nature of radiation and matter. Dual nature of radiation और मैटर में इसमें क्या है बच्चों, क्या क्या पढ़ना है आपको। सबसे पहले तो आप पढ़ोगे रेडिएशन के दो रूप होते हैं, बहरूपिया होता ही है, ये पार्टिकल भी है और वेव भी है। पहले पता चला कि भाई वेव था ये, बाद में पता चला तो पार्टिकल भी है। इसमें फोटोन होता है, है ना। प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी आपने पढ़ी थी, याद है। अगर आपने केमिस्ट्री में सेकंड चैप्टर अच्छे से पढ़ा है ना, एटॉमिक स्ट्रक्चर, एटॉमिक स्ट्रक्चर, तो आपकी ये वाला चैप्टर यानी कि इलेवन ट्वेल्व चैप्टर आपका खत्म है। हाँ बस यहाँ पे क्या करना है, हर्ट्स और जो लेनार्ड्स ऑब्जर्वेशन। अच्छा इन्होंने इस बार नया ऐड कर दिया, पिछली बार डिलीट था ये, ये पिछली बार डिलीट था, इस बार इन्होंने एडिड कर दिया है, ये ऐड किया इस पे। फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट आप पढ़ के आए हो, याद है, Einstein's photoelectric equation, if you remember, मैं याद दिलाया तो नहीं तो H nu equal to H nu naught plus में फाइव H nu equal to H nu naught plus में फाई नॉट, इसे हम क्या बोलते थे, वर्क फंक्शन, और वर्क फंक्शन और प्लस में kinetic energy, sorry kinetic energy होती है, यानी जो यहाँ पे टोटल एनर्जी होती है वो काइनेटिक एनर्जी और वर्क फंक्शन के सम के बराबर होती है, ठीक है। ये आइंस्टाइन्स फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन है, ठीक है। तो अब पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट यहाँ पे प्रूफ किया गया था, थ्योरेटिकल, किस तरीके से थ्योरेटिकल यहाँ पे प्रूफ किया गया था। Experimental study of photoelectric effect, experimental study वही इसी के ऊपर ही है सारा, ठीक है। एक्सपेरिमेंटली उन्होंने प्रूफ कर दिया था ये पूरा। अब यहाँ पे जो मैटर वेव्स है, wave nature of particles, de Broglie relation, if you remember de Broglie wavelength H upon में एम वी करके था, एम वी यहाँ पे मोमेंटम था, है ना, ठीक है। चलो, तो यानी ये इलेवेंथ क्लास वाले मिलता जुलता टॉपिक है, बहुत आसान होगा अगर आपने वो टॉपिक अच्छे से कर रखा है तो ये हलवा है आपके लिए, बहुत ईजी टॉपिक है। एटम्स एंड न्यूक्लियाई अगला चैप्टर, अगला चैप्टर एटम्स एंड न्यूक्लियाई है। अब बच्चों इसमें देखते हैं क्या क्या इस बार ऐड किया या डिलीट किया इन्होंने। देखो अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट, ठीक है भाई, यहाँ से भी एग्जाम में आता है, दो मार्क्स तक का सवाल आता है यहाँ से, बच्चे हल्के में ले लेते हैं, इसको हल्के में मत लेना है, ठीक है ना। Rutherford model of atom, Bohr's model of hydrogen atom, या यहाँ से ये सारे एक्सप्रेशन दिख रहे हैं ना आपको, ये सारे, ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक, यहाँ से डेरिवेशन आती है बच्चों, ठीक है, और प्लस में न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल भी आएगा, ठीक है। हाइड्रोजन लाइन स्पेक्ट्रा है, qualitative treatment only, just formula, formula इसका इफ यू रिमेंबर, अगर आपको याद हो तो, नहीं है तो कोई बात नहीं। वेव नंबर जो होता है मैं बताया तो आपने ये भी फॉर्मूला पढ़ा है, कौन सा, आर इंटू में one upon N one square minus one upon N two square, याद है वो क्या कहते हैं, बता तो मैं अभी अभी आपको याद आ जाएगा। यहाँ पे लाइमन, ब्रैकेट, पाशन, ठीक है, पिफुंड, ऐसे करके था, याद है, Lyman Balmer, Lyman Balmer, Lyman Balmer, Brackett, Paschen, Pfund, ठीक है, ये छह यहाँ पे स्पेक्ट्रल लाइंस थी, इफ यू रिमेंबर, ये हमने पढ़ा, ये पढ़ा था आप लोगों ने, है ना, किसमें, इलेवेंथ क्लास में, सेकंड चैप्टर में, केमिस्ट्री में। देख लो वहाँ की केमिस्ट्री कितनी काम आ रही है, थोड़ा छोड़ तो नहीं दिया था ना, छोड़ दिया तो बहुत बड़ा नुकसान है, कर लोगे तो बहुत बड़ा फायदा है। चलो कंपोजिशन ऑफ न्यूक्लियाई में, अच्छा उसमें बहुत कुछ डिलीट है बच्चों, इसमें आपका रेडियो एक्टिव नहीं है पहली बात तो, इसमें आपका रेडियो एक्टिव डिलीट कर रखा है भाई, बहुत लॉन्ग टाइम से इस चैप्टर टॉपिक को डिलीट कर रखा है रेडियो एक्टिव। मेरे को तो रोना आ जाता है, इतना कुछ डिलीट कर दिया है इन लोगों ने, भैया रे वाह।
देवा देवा क्या होगा तुम बच्चा का लोग भाई, पढ़ लेना इसको, सी यू टी, जे ई ई और नीट, इन सब के लिए यूजफुल है ये, पढ़ लेना, छोड़ना मत, ठीक है। अरे एक बार तो पढ़ लेना अपने जीवन काल में, याद रहेगा भाई ट्वेल्थ में हमने थोड़ा बहुत ही भी पढ़ा था, लगा लिया था हमने भी अपना दिमाग, था कोई बताने वाला। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। ऐसी बहुत सारी यूजफुल आपके लिए वीडियो और नॉलेज भरी चीज़ें बनाता रहता हूँ और डालता रहता हूँ। न्यूक्लियाई की बात करते हैं भाई, कंपोजिशन, साइज ऑफ न्यूक्लियस, ठीक है। इसमें यही है कि जो साइज होता है न्यूक्लियस का वो किस पे डिपेंड करता है, मास नंबर पे डिपेंड करता है। किस पे? मास नंबर पे डिपेंड करता है जो साइज ऑफ है, ठीक है। ये भी इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलो, जो मास एनर्जी रिलेशन, इसके अंदर मास डिफेक्ट पढ़ोगे, यानी कि ये वो एनर्जी है जिससे न्यूक्लियस जो होता है बाउंड रहता है। न्यूक्लियस क्या रहता है? बाउंड रहता है। बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन, ये पढ़ोगे आप इसके अंदर। इसमें कर्व वेरिएशन है with mass number. Nuclear fission पढ़ोगे और फ्यूजन पढ़ोगे। अब इसमें बहुत सारे डिलीट है भाई, इसमें न्यूक्लियर रिएक्टर डिलीट कर रखा है, ठीक है, रिएक्टर डिलीट है इसके अंदर। अल्फा गामा डीके इसके अंदर डिलीट है, बीटा डीके इसके अंदर डिलीट है, ठीक है। बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं वो इसके अंदर डिलीट कर रखा है। पढ़ लेना ये सब, छोड़ना मत भाई, ठीक है। बाकी सिलेबस आपके सामने, आंखों के सामने, जब पढ़ाएंगे, जब पढ़ोगे तभी भी बातें क्लियर हो जाएंगी। चलो अगला जो टॉपिक है बच्चों, लास्ट टॉपिक, लास्ट टॉपिक है ये हमारे पास, semiconductor, electronics, materials, devices and simple circuits. अब इसमें सबसे पहले आप पढ़ोगे एनर्जी बैंड डायग्राम। मतलब भाई जो एनर्जी बैंड होती है इसमें वैलेंस और कंडक्शन दो बैंड होती है। ये वैलेंस बैंड हो गया और ये कोई कंडक्शन बैंड है। तो भाई अगर हम बात करते हैं मेटल्स की, मेटल्स में ये भरा हुआ होता है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं इंसुलेटर की, इंसुलेटर में ये खाली रहता है, ठीक है, वैकेंट रहता है, खाली रहता है। कौन सा? कंडक्शन बैंड, केवल वैलेंस बैंड में इलेक्ट्रॉन होते हैं, है ना। उसके बाद यहाँ पे आप पढ़ोगे सेमीकंडक्टर में थोड़ा ये पास हो जाता है, इसे बोलते हैं फॉरबिडन गैप। एक गैप होती है फॉरबिडन गैप बोलते हैं, ठीक है। या तो इसकी कन-, ये कंडक्शन बैंड के पास होती है या फिर, आ, यहाँ पे वैलेंस बैंड के पास होती है। चलो ये भी पढ़ोगे आप। Intrinsic extrinsic semiconductor, PN type semiconductor पढ़ोगे, पीएन जंक्शन पढ़ोगे, सेमीकंडक्टर डायोड पढ़ोगे, आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स, फॉरवर्ड रिवर्स बायस क्या होता है ये सब पढ़ोगे, application of junction diode as rectifier पढ़ोगे, ठीक है। इसमें आपका हाफ वेव, फुल वेव दोनों आ जाता है। इसमें ऐसे आउट फॉर्म आउट, आ, आउट आउटपुट वेवफॉर्म बोलते हैं इसको हम, ठीक है, ऐसे करके आउटपुट वेवफॉर्म बनते हैं इसके अंदर, ओके। तो बच्चों इसमें भी बहुत सारी बातें डिलीट हैं। अब देखो ये डिलीट करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि एग्जाम में इसमें से पूछा जाए या ना पूछा जाए, बट यहाँ से जरूर पूछ। जैसे इसके अंदर यूनिवर्सल गेट, ये आपका डिलीट कर दिया, यूनिवर्सल गेट डिलीटेड है बच्चों, ये डिलीट कर दिया यूनिवर्सल गेट, ठीक है। आ, इसे हम लॉजिक गेट भी बोलते थे, लॉजिक गेट बड़ा प्यारा और मज़ेदार टॉपिक था, बच्चों को कहीं मज़ा आया ना आया हो, लेकिन ये टॉपिक करने में उनको बड़ा मज़ा आता था। क्यों बच्चे, इसमें बस बाइनरी नंबर का इस्तेमाल होता था, one zero zero one zero zero one one ऐसे करके। अब इसके अंदर एक सबसे डिफिकल्ट टॉपिक भी था, ट्रांजिस्टर। भाई सच में मतलब मोरोन है यार सीबीएसई वाले, सीरियसली बता रहा हूँ मैं। ट्रांजिस्टर जैसे टॉपिक को इन्होंने डिलीट कर दिया। भाई पूरी जो आपकी जो वो सुना है ना माइक्रो प्रोसेसर है ना, माइक्रोसॉफ्ट वगैरह माइक्रो चिप जो यूज होती है भाई, उसमें ट्रांजिस्टर होते हैं, बिलियंस ऑफ लॉजिक गेट्स होती है उसके अंदर ऐसे, ठीक है। आजकल जो नैनो चिप की हम बात कर रहे हैं, नैनो कॉन्सेप्ट, नैनो चिप की हम बात करते हैं, जैसे आपके हाथों में आ गई ना ये फोन, एकदम फोन जैसी चीजें, जिसमें वन टेराबाइट टू टेराबाइट जैसी स्टोरेज हो जाती है पॉसिबल। भाई ये सब ना इन सब की देन है जो ट्रांजिस्टर्स है। अब यही नहीं पढ़ा रहे तो क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता बच्चों, बट तुम कर सकते हो। छोड़ो इनको, ये नहीं करवा रहे आपका तो आप खुद करना अपना भला, ठीक है। तो बच्चों ये था पूरा सिलेबस की जानकारी। आई होप आपको ये जानकारी थोड़ी आ, थोड़ा लेंदी लग रहा होगा, लेकिन मजेदार तो है। पढ़ोगे इतनी सारी चीजें, पूरे एक साल की प्लानिंग है, पूरे एक साल में आप ये सब पढ़ोगे। लेखा चिट्ठा जो जन्म कुंडली यहाँ पे खोल के रखी है ना मैंने, ये सब आप पूरे साल में पढ़ने वाले हो और 2024 का एग्जाम आप ही फोड़ने वाले हो। तो बच्चों लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, आप ही का चैनल है यार, आप नहीं करोगे तो कौन करेगा। तो आज की वीडियो यहीं तक है बच्चों, आज का लेक्चर यहीं तक है। लेक्चर क्या मतलब सिलेबस की थोड़ी जानकारी थी। और ज्वाइन करो चैनल को, जाओ पढ़ो सीखो फिजिक्स, फिजिक्स के फंडे, ठीक है, है उसमें बहुत सारे डंडे, है बहुत सारे न्यूमेरिकल्स इसके अंदर जो मैंने करा रखे हैं। So guys see you in the next video. हो सकता है मैथ्स की, केमिस्ट्री की, इन सब के सिलेबस की वीडियो मैं धीरे धीरे डालता रहूंगा, ठीक है। तो आज के लिए तो इतना, बाय, टाटा, सी यू.